कल्यान में एक प्रेमिका को मार कर्जत की जंगल में जलाने वाले प्रेमिको कल्यान पुलिस ने किया गिरफतार मनेस अध्यक्ष राज ठाकरे ने केंद्र सरकार की स्मार्ट सिटी परियोजना को दोका धड़ी बताया साथ ही कहा इसे लागू करके केंद्र सरकार देश की महानगर पालिकाओं से श्रेय छीनना चाहती है बॉंबे हाइकोर्ट ने 2002 के हीट और रन केस मामले में अभिनेदा सल्मान खान पर लगाय सभी आरोपों को खारिश करते हुए उन्हें बरी कर दिया है नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने आज एक बड़ा फैसला लेते हुए गोंगुक्स से लेकर हरिद्वार तक गंगा नदी में कहीं भी प्लास्टिक के इस्तिमाल पर लगाया बैन जो एक फरवरी से लागू होगा और जो भी इस नियम को तोड़ेगा उस पर पांच से पीस हजार तक का जुर्माना लगेगा पत्रकार एस बाल कृष्णन ने 4.28 करोड रुपे में खरीदा दाउद इब्राहिम का होटेल दिली जायका चेन्नाई में आई भीशन बाड सित्रस्ट इंप्लोईस की मदद के लिए टाटा कंसर्टेंसे सर्वीसेज ने खोला अपना खजाना 100 करोड रुपे की राशी कर्मचारियों को एडवांस बाटने का लिया फैसला दिली के नरेला इलाके में एक महिला ने अपने 18 साल के बॉइफरेंट के साथ मिलकर अपने 6 साल पुराने लिविन लाइफ पार्टनर की बेरहमी से की हत्या पुलिस ने महिला और उसके 18 साल के बॉइफरेंट को किया गिरफतार हैदराबाद की उस्मानिया युनिवर्सिटी में कोर्ट के रोक लगाने के बावजूद बीफ फेस्टिवल आयुजित करने की योजना बना रहे सोलर छात्रों को पुलिस ने किया गिरमता सनी लियोन की फिल्म मस्ती जादे का टीजर हुआ रिलीज शेयर बाजार में सेंसेक 27 प्रतिशत से बढ़कर 25,252.32 पर पहुँचा निफ्टी 80 प्रतिशत से गिरकर 7,683.30 पर पहुँचा तो टर्न और पहुँचा 2464.41 करोर पर लगातार खबरे जानने के लिए डाउनलोड कीजिए मेरा इलाका एंड्रोइड आप